नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है आज की Atomy India KYC के बारे में। तो दोस्तों KYC के बारे में जो भी 22 जून से KYC चल रहा है Atomy India की वेबसाइट के ऊपर, तो काफ़ी लोगों ने KYC कंप्लीट कर ली है और काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स भी आ रही है। तो उसके बारे में कुछ गाइडलाइन आई है Atomy India ऑफिस की तरफ से, ठीक है। तो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। जैसा कि Atomy India की जो KYC है 22 जून से चल रही है और इससे पहले जो भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था वो कोरिया की साइट पे हो रहा था और तो और अभी डाटा माइग्रेशन का काम जो है वो इंडिया की वेबसाइट पे चल रहा है और KYC भी साथ के साथ में चल रही है, ठीक है। तो जब ये कोई भी वेबसाइट पे नई चीज़ होती है तो स्टार्टिंग में ओवरलोड हो जाती है वेबसाइट। एक तो ये चीज़ आपको समझना है, वेबसाइट ओवरलोड भी हो जाती है, ट्रैफिक भी ज़्यादा होता है वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। और कई बार चीज़ आपका नेटवर्क इशू भी हो जाता है, सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है। कई बार हमारा लैपटॉप हो, मोबाइल हो या कंप्यूटर हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें साइमल्टेनियसली चल रही हैं और काफ़ी मेंबर्स ने KYC कंप्लीट कर ली है। कल का जो अपडेट था हमारा लास्ट में Atomy India ने बताया था कि जो लोग 22 तारीख से जिन्होंने वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट अपलोड किया है तो उनका KYC कंप्लीट हो चुका है। और आप अपना जो KYC है आपका कंप्लीट हुआ है या नहीं है उसको कैसे चेक कर सकते हैं, ओके। तो जो हमारा लास्ट वीडियो है वो आप देखिए, अगर आपने KYC कंप्लीट कर लिया है तो आप कैसे कंफर्म करेंगे कि आपका Atomy India में KYC कंप्लीट हो चुका है। तो जो लास्ट वीडियो हमारा अपलोड किया था कल हमने, उसको आप चेक कीजिए, देखिए उसमें प्रॉपरली हमने बताया गया है, ठीक है। और आज का जो वीडियो है वो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि जो लेटेस्ट अपडेट आई है Atomy India KYC की जो गाइडलाइंस आई है। तो फर्स्ट मैं चीज़ आपको ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको पैन कार्ड तो कंपलसरी है और Atomy India की जो KYC दो तरीके से चल रही है। 19 के बाद जिनकी आईडी लगी थी उनको पैन कार्ड, आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करना है, पैन कार्ड कंपलसरी है। और एड्रेस आईडी वेरिफिकेशन के लिए आप आधार कार्ड, अगर आपका मोबाइल से लिंक नहीं है तो आप वोटर आईडी यूज कर सकते हो या ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट, ओके। तो अभी काफ़ी लोग क्वेश्चंस करते हैं कि पैन कार्ड भी दे रहे हैं हम, आधार कार्ड भी दे रहे हैं, ये है वो है, काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस हैं और सभी टीमों में ये कॉमन क्वेश्चन है, तो कोई इसमें वो नहीं है, ठीक है। तो Atomy India ने अभी ये बताया है कि एज़ पर जो Atomy की जो KYC है Govt of India की जो Direct Selling Guidelines है उनके अंडर हो रही है, ठीक है। पहली चीज़ ये आपको समझना है, Atomy India जो KYC करवा रहा है वो Govt of India की गाइडलाइन है, किसमें, डायरेक्ट सेलिंग में। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में जो भी गाइडलाइन है Govt of India की उसको Atomy India फॉलो कर रही है और वही सारी चीज़ें आपसे बोल रही है, अपनी तरफ से कोई कुछ नहीं कर रहा है। पहली चीज़ तो ये आपको समझनी होगी, ठीक है। पैन कार्ड वेरीफाई इसलिए करवाया जाता है कि आपका उसमें टैक्स का कंसर्न रहता है, ठीक है, जो भी टीडीएस वगैरह है, तो पैन कार्ड कंपलसरी ज़रूरी है, ठीक है। वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो सिटीजन है उसका प्रूफ है आपकी, आप टैक्स देते हो गवर्नमेंट को, इसलिए वो पैन कार्ड का वेरिफिकेशन मैंडेटरी है, कंपलसरी है, पैन कार्ड तो ज़रूरी है सबके लिए। सेकंड चीज़ जो है कि एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए, एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए कंपनी ने पहले ये बोला था कि अगर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक है तो आपका KYC जल्दी हो जाएगा, सेम डे हो जाएगा, ठीक है। अगर काफ़ी लोग हैं जिनका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो उनके लिए कंपनी ने ये बोला है कि आप अपना voter ID front and back upload कर सकते हैं और वोटर आईडी का नंबर, तो जो आपका KYC है वो मैनुअली कंपनी के जो ऑफिशियल्स हैं वो करेंगे, मैनेजमेंट टीम। तो उसमें टाइम के लिए लिमिट दी थी कंपनी ने, एक डेढ़ महीना जो भी है, और वो जल्दी हो रहा है, ठीक है। वो तो एक मैक्सिमम टाइम बताया था कंपनी ने, वो जल्दी करते हैं, डेली बेसिस पे वो हार्डवर्क कर रहे हैं ऑफिशियल जो भी हैं आपकी KYC कंप्लीट करने के लिए। तो आप के आधार कार्ड से अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपना वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट यूज़ कर सकते हो एड्रेस आईडी वेरिफिकेशन के लिए, ये कंपनी ने बताया है। तीसरी चीज़ ये है, जो भी आपका यहाँ पे आईडी वेरिफिकेशन हो रहा है उसका मेन कंसर्न ये है कि Atomy India ID can be transferred up to three generation. आपकी जो आईडी है आपके बच्चों और उनके बच्चों तक, आपके पोतों तक ट्रांसफ़र हो सकती है। तो उसके लिए स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन होना बहुत ज़रूरी है। कंपनी को पूरा हक है कि वो जिस कस्टमर्स के साथ जुड़ना चाह रही है वो कस्टमर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सिटीजन पूरी तरीके से है कि नहीं, और उसके जितने भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के गाइडलाइन के मुताबिक डॉक्यूमेंट सही है कि नहीं, बस यही कंसर्न है Atomy का, इसलिए वो वेरीफाई करवा रही है। तो इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है। बेसिकली कोई भी जेन्युइन कंपनी होगी तो वो अपने यूजर्स को जानेगी, अपने कस्टमर्स को जानेगी, पूरा हक है जिसके साथ वो बिजनेस करेगी, हंड्रेड परसेंट उसका हक है। जो कंपनियां KYC नहीं करवाती, ऐसी कंपनियां कब बंद हो जाती है, कब चल जाती है, ये किसी को पता नहीं है, ठीक है। तो ऐसी कंपनियां बहुत जल्दी बंद होती है और Atomy उन कंपनियों में नहीं है। पिछले 10-11 साल का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए आप, जिस भी कंट्री में जाती है वहाँ पे बहुत बड़ा काम करती है। तो सेम वे में यहाँ पे इंडिया में आई है make in India project for world through GSGS technology, okay. GSGS strategy के द्वारा ये make in India for world के प्रोजेक्ट से आई है और आगे आने वाले टाइम में बहुत बड़ा काम होने वाला है हमारे साथ, ठीक है। तो आपका स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन करने के लिए KYC करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप KYC कर चुके हैं तो आपको अपनी पूरी टीम की KYC में आप हेल्प कीजिए। और KYC करने के लिए कंपनी ने बोला है कि आप मोबाइल में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो लैपटॉप या कंप्यूटर या डेस्कटॉप यूज़ कर सकते हैं और गूगल क्रोम ब्राउज़र का उपयोग कीजिए आप लोग, ठीक है। काफ़ी लोगों का मोबाइल में भी अपडेट हो रहा है लेकिन किसी का नहीं हो रहा है, तो उनको बोला है कि आप लैपटॉप या मोबाइल में, उसमें लैपटॉप या कंप्यूटर में अपना KYC कीजिए, वहाँ भी हो जाएगा। वहाँ भी नहीं हो रहा है तो आप अपने अपलाइन से बात कीजिए और उनसे कंसल्ट कीजिए, आपके अपलाइन आपकी हेल्प करेंगे डेफिनेटली, ठीक है। तो जितने भी लोगों की जो KYC हो रही है तो आप अपनी पूरी टीम का हेल्प कीजिए डाउनलाइन का, उन अगर उनसे नहीं हो रही है, काफ़ी लोग रूरल एरिया में है, गांव के एरिया में है, नेटवर्क इश्यू है, काफ़ी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आप अपनी पूरी टीम की हेल्प कीजिए। और Atomy KYC में पैन कार्ड कंपलसरी है और एड्रेस प्रूफ आईडी वेरिफिकेशन के लिए आधार कार्ड का वेरिफिकेशन आपका सेम डे हो सकता है अगर आपका मोबाइल से कनेक्टेड है। दूसरी चीज़ ये प्रॉब्लम आ रही है लोगों को कि आपका जो मोबाइल नंबर है, जब Atomy में रजिस्ट्रेशन के वक्त आपने जो मोबाइल नंबर डाला था तो काफ़ी लोग ये सोच रहे हैं कि उस मोबाइल नंबर पे वो एड्रेस आईडी, एड्रेस प्रूफ का जो आप करते हो वेरिफिकेशन, तो आप आधार कार्ड का जो वेरिफिकेशन करते हो तो आप उस मोबाइल पे आपका ओटीपी आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप आधार कार्ड वेरिफिकेशन करते हो तो आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी पे ओटीपी आएगा आपका, और जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त Atomy में जो मोबाइल नंबर डाला था उस पर नहीं आएगा डेफिनेटली। अगर वो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से कनेक्ट है तो ही मैसेज आएगा। तो ये दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, वो आप अपनी पूरी टीम के साथ शेयर कीजिए। आपने Atomy रजिस्ट्रेशन के वक्त जो मोबाइल नंबर डाला था, अगर वो मोबाइल नंबर आधार कार्ड से कनेक्ट नहीं है तो वहाँ पर आपका ओटीपी नहीं आएगा। दूसरी चीज़, अगर आपका दूसरा मोबाइल नंबर आधार कार्ड से कनेक्ट है तो उसी पे ओटीपी आएगा डेफिनेटली। और आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक कैसे है चेक करते हैं, तो आप आधार कार्ड की जो वेबसाइट है यूआईडीआई की, उसके ऊपर जाइए और हमारे चैनल पे मैंने वीडियो भी बना रखा है। तो रजिस्ट KYC करने से पहले आप अपना आधार कार्ड चेक कीजिए, उसके साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है उसको वेरीफाई कीजिए। जब वो कन्फर्म हो जाए तब आपको वहाँ पर KYC के ऊपर जाना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपसे डिस्कस की है, और बाकी चीज़ें मैं आपको इसके माध्यम से बता रहा हूँ जो कि अभी जस्ट इन्फॉर्मेशन मिली है Atomy India नोटिस की तरफ से। तो इसमें इन्होंने ये बोला है कि जो माइग्रेशन की प्रक्रिया चल रही है उसके लिए जितने भी मेंबर्स हैं वो दिन रात लगे हुए हैं, सभी अपनी टीम को हेल्प कर रहे हैं और कस्टमर केयर को कॉल, ईमेल्स के माध्यम से नए नए सुझाव है, जो भी प्रॉब्लम आ रही है तो Atomy India ऑफिशियल्स उसके ऊपर गौर कर रहे हैं और सारी चीज़ें की हेल्प कर रहे हैं वो, ठीक है। और सेकंड चीज़ ये है कि जो भी यहाँ पे KYC हो रही है वो डायरेक्ट सेलिंग की गाइडलाइन के अनुसार हो रही है, और डायरेक्ट सेलिंग की गाइडलाइन जो इंडिया के अंदर है उसके अनुसार पैन कार्ड कंपलसरी रहेगा और भारत सरकार द्वारा जारी किया गया आईडी प्रूफ का वेरिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। ये दो चीज़ें कंपलसरी होंगी डेफिनेटली। और Atomy जो भी ग्लोबल बिजनेस करती है, जिस भी कंट्री में करती है, उसमें उस कंट्री के रूल फॉलो करती है। तो इंडिया में Direct Selling Guidelines जो इंडियन गवर्नमेंट की है उसको फॉलो कर रही है बस, ठीक है। नेक्स्ट है सदस्यों, फर्स्ट है सदस्यों की सफलता का लक्ष्य रखते हुए मेंबर आईडी को तीन पीढ़ियों तक, जैसा कि Atomy की जो आईडी वो थर्ड जनरेशन तक ट्रांसफ़र होती है, बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो इसके लिए कंपनी तो चाहेगी कि भाई मेरा जो कस्टमर है उसका जो पूरा इन्फॉर्मेशन है वो कस्टमर सही है कि नहीं, उसके गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है कि नहीं, वो Govt of India का है कि नहीं, है ना, सारी चीज़ें वो तो वेरीफाई करेगी डेफिनेटली। तो इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है, ठीक है, ये कॉमन चीज़ें हैं सारी चीज़ें। तो इसके लिए स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बनाना बहुत ज़रूरी है, जो कि आप और सबकी हेल्प से ही पॉसिबल है। सेकंड है मोबाइल माइग्रेशन। मोबाइल से अगर आप अपनी टीम का माइग्रेशन कर रहे हैं, अगर हो रहा है तो अच्छी बात है, मोबाइल से नहीं हो रहा तो ट्राई कीजिए लैपटॉप, डेस्कटॉप, लैपटॉप, डेस्कटॉप या कंप्यूटर। साइबर कैफ़े में भी जाके यूज़ कर सकते हैं अभी, अगर आपके एरिया में है और कोरोना नहीं है आपके एरिया में तो ओके। और ये आप अपनी डाउनलाइन टीम की हेल्प भी कर सकते हैं। अगर जो गांव के रूरल एरिया के काफ़ी लोग हैं ग्रामीण एरिया से, तो वहाँ पे नेटवर्क का इश्यू है, तो आप अपने डाउनलाइन टीम की हेल्प कर सकते हैं, ठीक है।
और जो Atomy India ने माइग्रेशन के जो वीडियोज़ आए हैं आप सभी के पास हैं, तो कृपया करके माइग्रेशन करने से पहले हिंदी के वीडियोज़ हैं, जो लोग हिंदी अच्छी तरीके से जानते हैं वो हिंदी के वीडियो देखिए और इंग्लिश जो जानते हो इंग्लिश के वीडियोज़ देखिए। तो आप फ्री हो, कोई भी वीडियो आप देख सकते हो। जनरल माइग्रेशन, मोबाइल माइग्रेशन के दो वीडियो कंपनी की तरफ से लॉन्च किए गए हैं, आप उन वीडियो को देखिए, उसमें स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखा रखा है, तो आप कंफ्यूज नहीं होना है आपको किसी को भी, ठीक है। नंबर फोर्थ पॉइंट, सदस्यों के लिए एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन के चार विकल्प हैं। पहला विकल्प ये है आधार कार्ड। अगर आपका आधार कार्ड मोबाइल से लिंक है तो ही सेम डे आपका KYC हो जाएगा। अगर लिंक नहीं है तो आप वोटर आईडी सेलेक्ट कीजिए, उसमें वोटर आईडी का नंबर डालिए और वोटर आईडी का फ्रंट एंड बैक अपलोड कीजिए और कंफर्म कीजिए, आपकी KYC कंप्लीट हो जाएगी। KYC चेक करने के लिए पाँच दिन सात दिन बाद आप लॉगिन कीजिए और अगर आपके सेंटर में पॉपअप नहीं आए तो समझो आपकी आईडी वेरीफाई हो गई है और एडिट माई अकाउंट में जाकर के चेक कर सकते हैं आप अपनी डिटेल। तो आधार कार्ड तो सेम डे हो रहा है। आधार कार्ड के अलावा बाकी वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट से आप अपलोड करते हैं तो इसका वेरिफिकेशन कंपनी मैनुअली करती है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है और वो जल्दी हो जाएगी वो, ठीक है ना। तो आप वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें भी। मैनुअल वेरिफिकेशन पूरा होने का इंतज़ार करना पड़ता है। हालांकि हमारी टीम आईडी वेरिफिकेशन कार्य पर लगातार काम कर रही है, ये बिल्कुल क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप जो भी सही इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर आप फॉलो कीजिए, इधर उधर की बातों में फॉलो मत कीजिए, ठीक है। और काफ़ी जो लोग हैं यहाँ पे लास्ट की जो लाइन है बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ था, कई सदस्य अत्यधिक प्रभावशाली तरीकों से सदस्यों की मदद कर रहे हैं और लीडरशिप का सही उदाहरण पेश किया है और हम उन्हें धन्यवाद देना चाहते हैं। हम सदस्यों के धैर्य और उपयोगिता और सहयोग की बहुत सराहना करते हैं। तो ये जितने भी यूट्यूबर्स हैं जो Atomy India ऑफिशियल की सही गाइडलाइन अपने मेंबर्स तक पहुंचा रहे हैं, उनके लिए Atomy ने thanks बोला है सभी को। आप सभी लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो और जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है, सही इन्फॉर्मेशन आप अपने कस्टमर्स तक पहुंचा रहे हो। Atomy ऑफिशियल जो भी गाइडलाइन जारी करती है डेली बेसिस पे, वो बहुत अच्छा सराहना की है Atomy India के मैनेजमेंट टीम ने। तो थैंक यू वेरी मच. और जो भी चीज़ें हैं मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपसे डिस्कस की हैं, अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप अपने अपलाइन को कॉल कीजिए और उनसे संपर्क कीजिए और KYC में वो आपकी हेल्प करेंगे। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप डायरेक्ट Atomy India का जो कस्टमर केयर नंबर है ना, यहाँ पे आप कॉल कीजिए। ये बिल्कुल यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है जीरो एक सौ चौबीस six four seven two double eight two. तो आपका जो भी कोई इश्यू आ रहा है Atomy KYC वेरिफिकेशन में, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है अलग तरह की कोई, तो आप यहाँ पे कॉल करके बता सकते हैं और आपको वहाँ से सही जानकारी मिलेगी ऑफिस की तरफ से, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया होगा और जो मेंबर्स हमारे चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम में सही इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और एक KYC का जो स्टेप इसमें बताए गए हैं सभी लोग उसको फॉलो कर सके। और थैंक यू वेरी मच दोस्तों।